नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
उत्तरकाशी टनल हादसा, आगर मशीन का टूटा हिस्सा निकला, सेना करेगी मैनुअल ड्रिलिंग। उत्तरकाशी के टनल में फंसे 41 मजदूरों को निकालने का आज सोलहवां दिन है। आगर मशीन में बार बार आ रही बाधाओं के बाद वर्टिकल ड्रिलिंग का कार्य भी शुरू कर दिया गया है। वहीं टनल में कैद मजदूरों को सकुशल निकालने को लेकर खोज बचाव कार्य युद्ध स्तर पर चल रहा है। बता दें, इन दिनों उत्तरकाशी सिलक्यारा टनल रेस्क्यू कार्य पर पूरे देश की नजर बनी हुई है। टनल हादसे को 16 दिन हो गए। टनल में फंसे 41 मजदूरों के सकुशल रेस्क्यू के लिए हर तरफ दुआओं का दौर जारी है। वहीं रेस्क्यू कार्य में तमाम एजेंसियों को परेशानियों से भी दो चार होना पड़ रहा है। वहीं इसी बीच अच्छी खबर सामने आई है। बता दें, सिलक्यारा सुरंग के ऊपर वर्टिकल ड्रिलिंग का काम जारी कर दिया गया है। अभी तक 30 मीटर तक वर्टिकल ड्रिलिंग कर दी गई है। टोटल 88 मीटर की वर्टिकल ड्रिलिंग होनी है। वहीं सुरंग के अंदर पाइप में फंसे अगर मशीन के टूटे हिस्सों को भी बाहर निकाल लिया गया है। अब यहाँ मैनुअल ड्रिलिंग का काम शुरू किया जाएगा, जो कि भारतीय सेना की इंजीनियरिंग बटालियन मद्रास सेपर्स की निगरानी में आगे बढ़ेगा। मैनुअल ड्रिलिंग के लिए रैट माइनिंग विधि अपनाई जाएगी। टेट पास सहायक अध्यापक हर जिले में सरकार के कार्यक्रम का करेंगे विरोध। Jharkhand के टेट पास सहायक अध्यापक पिछले तीन महीने से ज्यादा समय से आंदोलनरत हैं। सरकार के उदासीन रवैया को देखते हुए अब इन लोगों ने उग्र आंदोलन करने का मन बना लिया है, जिसके तहत आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का विरोध करने और मुख्यमंत्री आवास घेराव का फैसला लिया गया है। बता दें, लगभग 100 दिनों से वेतनमान की मांग कर रहे राज्य भर के टेट पास सहायक अध्यापकों ने मुख्यमंत्री की आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का हर जिले में विरोध करने का फैसला किया है। इसके साथ साथ टेट पास सहायक अध्यापकों के संगठन ने चरणबद्ध आंदोलन का शेड्यूल भी जारी किया है। राज्य स्तरीय बैठक में सभी जिले के अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष की उपस्थिति में सर्वसम्मति से आंदोलन को तेज करने का फैसला लिया गया। वेतनमान मिलने तक आंदोलन जारी रखने का संकल्प दोहराते हुए टेट पास सहायक अध्यापकों ने मुख्यमंत्री आवास घेराव से लेकर विधानसभा घेराव तक का कार्यक्रम तय किया है। Jharkhand मौसम में बदलाव, छाएगा कोहरा और धुंध। राज्य में आने वाले दिनों में न्यूनतम तापमान में बड़ा परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। इसके बाद आगामी तीन दिनों के अंदर न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी होने की संभावना है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार 29 नवंबर तक बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव क्षेत्र बनने की संभावना है। इस कारण 29 नवंबर तक आंशिक रूप से बादल छा सकते हैं। इस दौरान मौसम शुष्क रहेगा। फिलहाल बारिश होने की संभावना नहीं है। वहीं 30 नवंबर व 1 दिसंबर को सुबह में कोहरा या धुंध छाया रह सकता है, जिसके बाद आसमान में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे।
कार्तिक पूर्णिमा पर स्नान करने उमड़ा श्रद्धालुओं का जनसैलाब। कार्तिक पूर्णिमा सह देव दीपावली के अवसर पर साहेबगंज के मुक्तेश्वर गंगा घाट पर सोमवार सुबह श्रद्धालुओं की भीड़ गंगा स्नान करने उमड़ी हुई थी। जिला मुख्यालय और राजमहल अनुमंडल क्षेत्र स्थित सूर्य देव गंगा घाट पर अहले सुबह से लोगों का आना जाना लगा रहा। खास बात, इस पूर्णिमा पर सफा होड़ आदिवासी के लोग भी पवित्र गंगा में स्नान कर दीप दान कर सुख शांति की कामना की। गंगा किनारे लोग विधि विधान से पूजा कर दीपक गंगा नदी में छोड़ा। गंगा किनारे देव दिवाली मनाया गया। बता दे, कोई मिट्टी का दीपक तो कोई नारियल का गुच्छा में दीप जलाकर मां गंगा में दान किए। वहीं बरहड़वा निवासी सत्तर वर्षीय रामनाथ भगत अपनी पत्नी के साथ मुक्तेश्वर गंगा घाट पर पहुंचे और गंगा स्नान किया और मां गंगा का चुनरी व साड़ी और पन प्रसाद चढ़ाकर नमन किया। खूबसूरत लड़की की तस्वीर देख रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करने वाले संभल जाए। हनी ट्रैप का नाम आपने सुना होगा। हनी ट्रैप के माध्यम से खूबसूरत युवतियां फोटो, वीडियो या फिर मैसेज के जरिए ब्लैकमेल करती हैं। लेकिन जमशेदपुर पुलिस ने एक अलग ही मामला का खुलासा किया है। दरअसल शहर के तीन युवक मिलकर लड़की की आवाज में शिकार को फंसाते थे। शिकार होने वाले के मोबाइल व इंटरनेट मीडिया पर अश्लील वीडियो व मैसेज भी भेजा करते थे। इसके बाद ब्लैकमेल का सिलसिला शुरू हो जाता था। बता दें, बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश समेत दर्जन भर राज्यों के लोगों को शिकार बनाकर वसूली की जाती थी। जमशेदपुर पुलिस फिलहाल 20 मामलों की जानकारी हासिल कर पाई है। Jharkhand में हाथियों की मौत पर भारत सरकार की पैनी नजर। पूर्वी सिंहभूम जिले के चाकुलिया व मूसाबनी वन क्षेत्र में बीते दिनों हुई सात हाथियों की मौत का मामला अब भारत सरकार तक पहुंच गया है। भारत सरकार के गृह मंत्रालय द्वारा गठित टीम ने रविवार को मूसाबनी व चाकुलिया का दौरा कर घटनास्थल की जानकारी की। वहीं हाथियों की मौत कैसे हुई, इसके लिए कौन जिम्मेवार है व इसे कैसे रोका जा सकता है, इन्हीं तीन बिंदुओं पर मुख्य रूप से जांच की गई। जांच टीम ने घटनास्थल से साक्ष्य जुटाए व ग्रामीणों से बातचीत कर जानकारी ली है। जांच दल में वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो के संयुक्त निदेशक एच वी गिरीशा उपस्थित थे। सेंट्रल सिल्क बोर्ड के सचिव ने किया कोल्हान का दौरा। भारत सरकार के सेंट्रल सिल्क बोर्ड के सदस्य सचिव पी शिव कुमार ने रविवार को खरसावा पीपीसी का दौरा किया। उन्होंने रेशम की बारीकी से अवलोकन करने के साथ अधिकारी व तसर किसानों के साथ विचार विमर्श भी किया है। उन्होंने Jharkhand समेत देश भर में तसर कोसा की घटती उपज पर चिंता जताई और कहा है कि तीन वर्ष पहले तक देश में अड़तीस सौ मीट्रिक टन तसर कोसा का उत्पादन होता था, लेकिन पिछले वर्ष मात्र तेरह सौ मीट्रिक टन ही उत्पादन हुआ है। तसर उत्पादन में Jharkhand देश का अग्रणी राज्य रहा है। पिछले तीन वर्षों से Jharkhand में भी तसर उत्पादन में कमी आई है।
जे गुरुजी ऐप को डाउनलोड करें स्कूली बच्चे। Jharkhand शिक्षा परियोजना ने सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को जे गुरुजी ऐप को डाउनलोड करने का निर्देश दिया है और कहा है कि इस ऐप पर कक्षा एक से बारह तक का विषयवार कंटेंट लोड किया गया है। अब स्कूली बच्चे इस ऐप को डाउनलोड कर अपनी पढ़ाई को जारी रखते हुए परीक्षा दे सकते हैं। जो बच्चे परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन करेंगे उन्हें विभाग की ओर से पुरस्कृत भी किया जाएगा। इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारी नीलम आइलिन टोपनो ने इकतीस सौ छप्पन सरकारी स्कूलों के प्रधानाध्यापक को इस संबंध में पत्र भेजा है। उनसे कहा है कि अब बच्चे जे गुरुजी ऐप के माध्यम से ही परीक्षा देंगे। बोकारो थर्मल पावर प्लांट का अनिश्चितकालीन गेट जाम। गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी के नेतृत्व में विस्थापितों की मांगों सहित अन्य मांगों को लेकर डीवीसी बोकारो थर्मल के 500 मेगावाट वाले पावर प्लांट का मेन गेट आंदोलनकारियों ने रविवार रात 12 बजे से ही जाम कर दिया है। सोमवार को गेट जाम कर विरोध प्रदर्शन के इस कार्यक्रम की घोषणा पहले से ही कर दी गई थी। रविवार रात 12 बजे से ही गेट जाम को लेकर सैकड़ों लोग सांसद प्रतिनिधि जितेंद्र यादव, अमृत लाल मुंडा, बेरमो प्रखंड अध्यक्ष मंजू आलम, वहीं ऊपर घाट के पूर्व जीप सदस्य टिकैत महतो, नरेश प्रजापति, बालेश्वर यादव आदि के साथ डटे हुए हैं। जाम के कारण पावर प्लांट के लिए रविवार की रात एक बजे कोयला लेकर आए एक रैक को आंदोलनकारियों ने सुबह पाँच बजे तक खड़ा रखकर वापस कर दिया है। देवघर से तीन दिनों में अबुआ आवास के लिए आए तेरह हजार आवेदन। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम में तीन दिनों के दौरान देवघर जिले के दस प्रखंडों में अबुआ आवास योजना के तेरह हजार तीन सौ अठारह आवेदन प्राप्त हुए हैं। इसमें सबसे अधिक मोहनपुर प्रखंड में पैंतीस सौ पचास अबुआ आवास के लिए आवेदन आए हैं। बता दें, तीन दिनों में मात्र सोलह पंचायत में ही कैंप लगाए गए व इसमें तेरह हजार तीन सौ अठारह आवेदन प्राप्त हो चुके हैं। अभी एक सौ अठहत्तर पंचायतों में कैंप लगना बाकी है। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में सबसे अधिक अबुआ आवास योजना के काउंटर में आवेदन देने के लिए भीड़ लग रही है। इन आवेदनों की स्क्रूटनी कर एंट्री कर ली गई है। साथ ही इसकी रिपोर्ट सरकार को भी भेजी गई है। आय से अधिक संपत्ति केस मामले में पंकज यादव को एसीबी ने बुलाया। रघुवर कैबिनेट के पाँच पूर्व मंत्रियों की आय से अधिक संपत्ति की जाँच कर रही एसीबी ने सक्रियता बढ़ा दी है। एसीबी ने पत्र भेजकर शिकायतकर्ता पंकज कुमार यादव को गवाही के लिए बुलाया है। पंकज यादव को भेजे गए पत्र में पूर्व मंत्री नीलकंठ सिंह मुंडा की आय से अधिक संपत्ति मामले में बयान दर्ज करने को बुलाया है। पंकज यादव को एक सप्ताह के भीतर एसीबी कार्यालय में उपस्थित होकर गवाही दर्ज करानी है। उल्लेखनीय है कि रघुवर कैबिनेट के पाँच मंत्रियों के खिलाफ पंकज यादव ने Jharkhand हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की थी और एसीबी में भी शिकायत दर्ज कराई थी।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गुरु ग्रंथ साहिब के समक्ष मत्था टेका। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पीपी कंपाउंड स्थित गुरु नानक स्कूल परिसर पहुंचे। वहां आयोजित पाँच सौ चौवन प्रकाश उत्सव कार्यक्रम में शामिल हुए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने गुरु ग्रंथ साहिब के समक्ष मत्था टेका, साथ ही राज्यवासियों की सुख समृद्धि और खुशहाली की कामना की। मौके पर मुख्यमंत्री ने समस्त सिख समुदाय व देशवासियों को गुरु नानक देव जी के प्रकाश पर्व और कार्तिक पूर्णिमा के हार्दिक शुभकामनाएं दी है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि आज का दिन पवित्र दिन है। आज के दिन को गुरु पूर्णिमा के रूप में भी मनाया जाता है। सीएम ने कहा, मुझे कई मौकों पर इस परिसर में आने का मौका मिला है, परंतु आज का दिन हम सभी के लिए काफ़ी विशेष दिन है, क्योंकि हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी गुरु ग्रंथ साहिब के स्थापना स्थल पर मुझे माथा टेकने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। धन्यवाद। सरकारी नौकरी और सरकारी योजनाओं के बारे में जानकारी के लिए हमारे Facebook Page Jharkhandi news को लाइक करना ना भूलें। Link description box.